नमस्कार, मैं हूं Anju Pankaj. बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal खुद तो कभी लखनऊ, कभी punjab, कभी मुंबई घूमते फिर रहे हैं, लेकिन Swati Maliwal के मुद्दे पर किसी भी सवाल का जवाब वो नहीं दे पा रहे हैं। अगर सच कुछ और है तो Arvind Kejriwal को मुंह खोलने में देर क्यों लग रही है? मुंह में दही जमा कर क्यों बैठे हैं? Swati Maliwal का नाम सुनते ही उनकी सिट्टी पिट्टी गुम क्यों हो जाती है? वो खुद सामने नहीं आ रहे हैं, लेकिन अपने चेले चपाटों को सामने आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए मजबूर कर रहे हैं। पहले 31 घंटे के बाद sanjay singh को भेजा गया प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए। मंगलवार को sanjay singh ने ही प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें ये कहा था कि Arvind Kejriwal के शीश महल में विभव कुमार ने Swati Maliwal के साथ बदसलूकी की और Arvind Kejriwal बड़े परेशान हैं, वो विभव कुमार के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे। और फिर जब लखनऊ में Arvind Kejriwal से पत्रकारों ने सवाल पूछा तो Arvind Kejriwal की सिट्टी पिट्टी गुम क्यों हो गई? जो सच था वो बताते लोगों को, क्यों नहीं बोल पाए कि sanjay singh ने जो कहा है वो बिल्कुल सही है? विभव कुमार ने उनके घर पर Swati Maliwal, जो आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद हैं, उनके साथ मारपिटाई की। हाथ कांपने लगे थे Arvind Kejriwal के, डर गए थे, पसीने पड़ने लग गए थे। एसी के कमरे में बैठकर किसी को पसीना कैसे आता है? Arvind Kejriwal की वो तस्वीर इसका जीता जागता प्रमाण है। और फिर अब शुक्रवार को देखिए क्या ड्रामा किया गया। शुक्रवार को Atishi Singh को भेजा गया प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए। उससे पहले एक एडिटेड वीडियो सर्कुलेट किया गया सोशल मीडिया पर, ये दिखाने के लिए कि किस तरह की भाषा का इस्तेमाल कर रही हैं Swati Maliwal, विभव कुमार के लिए क्या शब्द इस्तेमाल कर रही हैं और वहां पर जो स्टाफ है वो उन्हें बाहर जाने के लिए कह रहा है, वगैरह वगैरह। ये एक एडिटेड करीब करीब बावन तिरपन सेकंड का वीडियो सर्कुलेट किया गया। उसके बाद Atishi Singh बड़ी तैयारी के साथ आई और आते ही उन्होंने क्या कहा? आते ही उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि ये तो bjp का षड्यंत्र है, bjp बड़ी परेशान है जब से अंतरिम जमानत पर Arvind Kejriwal बाहर आए हैं, इसलिए उन्होंने Swati Maliwal को चेहरा बना लिया। ये देखिए जरा क्या बोला उन्होंने। आतिशी ने कहा, जब से Arvind Kejriwal जी को बेल मिली है तब से bjp बौखलाई हुई है, तभी इस बार सीएम के खिलाफ षड्यंत्र में bjp ने Swati Maliwal को चेहरा बनाया। बताइए, Swati Maliwal Arvind Kejriwal से 2005-6 से जुड़ी हुई हैं, जब Arvind Kejriwal परिवर्तन और कबीर नाम की एनजीओ चलाते थे तब से जुड़ी हुई हैं। इंडिया अगेंस्ट करप्शन में भी उनके साथ थी, आम आदमी पार्टी का गठन हुआ तब भी उनके साथ थी। 9 साल तक Arvind Kejriwal ने उन्हें दिल्ली महिला आयोग की चीफ बनाकर रखा और अभी उनको राज्यसभा भेजा गया।
तो क्या वो bjp का चेहरा थी? Arvind kejriwal के घर में आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद के साथ बदसलूकी होती है, करने वाला arvind kejriwal का पूर्व पीए विभव कुमार है, तो फिर bjp षड्यंत्र में कहां से आ गई? कैसे Swati Maliwal bjp का चेहरा बन गई? इतनी जल्दी आतिशी ने अपनी राय बदल ली अपनी पुरानी कलीग को लेकर? आगे वो कहती है, तेरह मई को Swati Maliwal को बिना अपॉइंटमेंट के सीएम हाउस इसलिए भेजा गया, मतलब bjp ने भेजा, ताकि मुख्यमंत्री पर झूठे आरोप लगाए जा सके। वो जबरदस्ती सीएम हाउस में घुसी और जब सीएम नहीं मिले तो साजिश में विभव कुमार को फंसा दिया। सोचिए, यहां पर आतिशी सिंह arvind kejriwal को तो बचा ही रही हैं और विभव कुमार को भी बचा रही हैं। कितनी सोची समझी रणनीति के तहत लिखा पढ़ाकर आतिशी सिंह को प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए भेजा गया था ताकि वो arvind kejriwal को भी बचाएं और साथ ही साथ विभव कुमार को भी बचाएं और Swati Maliwal पर bjp का चेहरा होने का आरोप लगा दें। काम खत्म हो गया उनका। जबकि समझने वाली बात यह है कि वो bjp का चेहरा कब से हो गई? वो तो राज्यसभा सांसद आम आदमी पार्टी की है। सोमवार सुबह तक वो आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद थी। साढ़े नौ बजे जो मारपिटाई हुई उसके बाद वो इतनी बदल गई कि अब वो bjp का चेहरा नजर आ रहा है। और कोई पूछे आतिशी सिंह से कि पिछले चार पांच दिन से वो क्या कर रही थी? जब sanjay singh ने कह दिया था कि शीश महल के अंदर Swati Maliwal के साथ मारपिटाई हुई, तो अब जाकर आतिशी सिंह ये नया वर्जन लेकर क्यों आई? उन्होंने तो एक तरह से sanjay singh को ही झूठा बता दिया। sanjay singh के बारे में कहा कि उनको पूरी बातों का पता नहीं था। अच्छा, sanjay singh राज्यसभा सांसद है आम आदमी पार्टी के, दूसरी बार दूसरे टर्म में सांसद बने हैं। क्या उनको घटनाओं के बारे में नहीं पता था? वो आधी अधूरी जानकारी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए आ गए थे। तो अगर सच आतिशी सिंह को पता था तो पहले ही उन्होंने मंगलवार को ही प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं कर दी? किस चीज का इंतजार कर रही थी वो? पहले भी आकर बता सकती थी कि सच क्या है। मंगलवार को sanjay singh प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, गुरुवार को arvind kejriwal की सिट्टी पिट्टी गुम हो जाती है लखनऊ में, और शुक्रवार आते आते छह बजे पूरी तैयारी के साथ आतिशी सिंह प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए आती हैं। लेकिन जैसे ही पूछा गया कि sanjay singh ने जो कहा था वो सच था या गलत था, आप दोनों में सच कौन बोल रहा है, जब ये पूछा गया तो पूरा तामझाम समेट कर आतिशी सिंह वहां से चली गई, आधी अधूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चली गई। क्या मतलब था इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का? किसको क्लीन चिट देने की कोशिश कर रही थी आतिशी सिंह? आतिशी सिंह भी केजरीवाल के हाथ का मोहरा है, अपने आका को बचाने के लिए आई थी और विभव कुमार को बचाने की जिम्मेदारी भी उनके कंधों पर डाली गई थी। लेकिन बात बहुत आगे तक बढ़ चुकी है। विभव कुमार को दिल्ली पुलिस तलाश रही है और वो जाकर छिप गया है punjab में। लखनऊ में तो arvind kejriwal के साथ घूम रहे थे।
और उसके बाद जब arvind kejriwal punjab गए तो अपने साथ ले गए और मुंबई जाते वक्त उसे वहीं छोड़ आए ताकि वो punjab में सुरक्षित रहे। लेकिन यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि जैसे ही Swati Maliwal ने गुरुवार को अपने साथ हुई बदसलूकी पर करीब करीब साढ़े चार घंटे दिल्ली पुलिस के आला अधिकारियों के सामने बयान दिए, उसके बाद से आम आदमी पार्टी में ऐसी खलबली मच गई कि उनका पूरा इकोसिस्टम एक्टिव हो गया Swati Maliwal का कैरेक्टर असेसिनेट करने के लिए। आप सोशल मीडिया साइट्स खोलकर देखिए, एक्स खोलकर देखिए, आम आदमी पार्टी के नेता उनको गद्दार बताने पर उतारू हो गए हैं। जो चार दिन पहले उनकी पार्टी की राज्यसभा सांसद थी, एक पुरानी कलीग थी, उसने अपने बारे में लेकर अपने अधिकारों की लड़ाई लड़नी क्या शुरू की, सारी की सारी आम आदमी पार्टी उनके खिलाफ खड़ी हो गई। अब देखिए क्या-क्या उनके बारे में कहा जा रहा है। देखिए, ये दिलीप के पांडे हैं, arvind kejriwal के सबसे करीबी नेताओं में शुमार होते हैं, ये प्रवक्ता भी हैं। ये देखिए क्या लिखते हैं Swati Maliwal के लिए। सच के दिए की हल्की सी रोशनी भी स्वाति के झूठ और दंभ के गहनतम अंधकार को मिटाने के लिए पर्याप्त है। मतलब दिलीप के पांडे ने बिना छानबीन के, बिना जांच पड़ताल के, अभी arvind kejriwal के ड्राइंग रूम का सीसीटीवी फुटेज भी सामने नहीं आया है, उन्होंने पहले से ही निष्कर्ष निकाल लिया कि Swati Maliwal तो झूठ बोल रही हैं। पहले ये तय करो कि वफादार कौन है, फिर वक्त तय करेगा कि गद्दार कौन है। मतलब एक महिला के साथ जो अत्याचार हुआ सीएम के घर के अंदर, वो महिला दिलीप के पांडे की पार्टी की ही राज्यसभा सांसद है। वो महिला जो दूसरों के अधिकारों के लिए सबसे ज्यादा मुखर रहती हैं, जिनको arvind kejriwal लेडी सिंघम कहते थे, वो महिला अपने अधिकारों के लिए अगर जबान खोलती है तो वो गद्दार बन जाती हैं। आम आदमी पार्टी का पूरा इकोसिस्टम इस वक्त Swati Maliwal को bjp का चेहरा, bjp के षड्यंत्र की हिस्सेदार और गद्दार बताने पर उतारू है। और इस तरह के ट्वीट करके दिलीप के पांडे arvind kejriwal की नजर में अपने आप को वफादार साबित करने में लगे हुए हैं। आगे देखिए, एक और जनाब है, ये है सौरभ भारद्वाज। सौरभ भारद्वाज भी वैसे तो दिन में पांच-पांच प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेते थे, हर छोटी बड़ी बात पर मीडिया के सामने आकर तमाम तरह की दलीलें देते थे, लेकिन इस मुद्दे पर उनको भी सांप सूंघा हुआ है। सोमवार सुबह साढ़े नौ बजे की घटना है, Swati Maliwal के साथ जो कुछ हुआ शीश महल में, उसके बाद शुक्रवार आते आते वो भी सामने नहीं आए मीडिया के, लेकिन ट्वीट कर रहे हैं, एक्स पर लिख रहे हैं। और क्या लिख रहे हैं, इस तेरह मई की वीडियो को देखकर कुछ बातें समझ में आती हैं। चलिए, इनकी समझदारी भी खुल गई।
जब वो बावन तिरपन सेकंड का वीडियो सामने आया, जो पता नहीं किसने शूट किया है, किसके मोबाइल का इस्तेमाल हुआ है, वो वीडियो बनाया किस मकसद से गया है, ये भी सबसे बड़ा सवाल है। और दिल्ली पुलिस जो शीश महल में घुस चुकी है वो पता लगा लेंगे किसने वो वीडियो शूट किया और किस मकसद से शूट किया और उसके आगे पीछे की फुटेज जो है वो कहाँ है। खैर, अब उनकी आंखें भी दिव्य चक्षु खुल गए हैं सौरभ भारद्वाज के इस बावन तिरपन सेकंड के वीडियो को देखकर। वो कहते हैं महिला बता रही है कि वो पुलिस को कॉल कर चुकी है, इसका मतलब तथाकथित मारपीट हो चुकी है। महिला सौरभ भारद्वाज की कुलीग है Swati Maliwal, लेकिन अब उनका नाम लेने से भी बच रहे हैं सौरभ भारद्वाज। कहते हैं महिला बता रही है। अरे नाम ले लेते तो क्या हो जाता, इतने सालों से वो आपके साथ काम कर रही है। अगर Swati Maliwal के साथ इस तरह की घटना हुई है तो आप सबको उसका साथ देना चाहिए था, लेकिन उसके कैरेक्टर पर ही सवाल उठाए जा रहे हैं। कहते हैं आगे, सफारी में जो अफसर हैं वे सिक्योरिटी में लगे दिल्ली पुलिस के अफसर हैं, वो उन्हें एक बार भी नहीं कह रही हैं कि उन्हें बुरी तरह से पीटा गया है, यानी कि वहां पर शिकायत नहीं कर रही हैं, लेकिन तब वो कह रही हैं कि उन्होंने 112 नंबर पर फोन कर दिया है। मतलब कि इस ट्वीट के जरिए सौरभ भारद्वाज ये साबित करना चाहते हैं कि Swati Maliwal तो झूठ बोल रही थी, और ताज्जुब इस बात का है कि वो नाम नहीं ले रहे हैं, महिला बता रही हैं। ये आम आदमी पार्टी के नेता हैं जो अपनी ही नेत्री के साथ सीएम के आवास पर हुई इस घटना के बाद उनके बारे में ये राय रखते हैं। आगे देखिए, वो कहते हैं आज 17 मई के वीडियो में दिखा कि वो ठीक से चल भी नहीं पा रही, मगर तथाकथित गंभीर चोटों के तुरंत बाद भी इस वीडियो में वे आराम से सोफे पर बैठी फोन मिला रही हैं, खूब जोश में पुलिस और विभव को धमका रही हैं। आगे कह रहे हैं 13 मई को पुलिस के कहने पर भी मेडिकल नहीं करवाया, आशा है सीसीटीवी की और भी वीडियो सामने आएंगी और सच सबको पता चलेगा। तो सौरभ भारद्वाज को क्या सच नहीं पता? वो भी तो दिल्ली के मंत्री हैं, उनको भी पता होना चाहिए कि उनके राजकाज में क्या हो रहा है, उनकी अपनी ही पार्टी की राज्यसभा सांसद के साथ सीएम के घर पर क्या हुआ। और ये ट्वीट करके वो क्या कहना चाह रहे हैं? वो ये कहना चाह रहे हैं कि Swati Maliwal जिस वक्त तीस हजारी कोर्ट में मजिस्ट्रेट के सामने अपना बयान दर्ज करवाने के लिए जा रही थी और वो ठीक से चल नहीं पा रही थी, तो उनका कहने का मतलब ये था कि देखिए ये जो बावन सेकंड का वीडियो, इसमें तो बिल्कुल ठीक ठाक बैठी है और आज वो चल नहीं पा रही है, यानी कि वो नौटंकी कर रही है, यानी कि वो ड्रामा कर रही है। ये कौन कह रहा है? ये उस पार्टी का मंत्री कह रहा है जो खुद ये कहा करता था अपने कार्यकर्ताओं से कि अरे तिहाड़ जेल में तो बड़े मजे होते हैं, कौन-कौन तिहाड़ जेल जाने के लिए तैयार है, अपनी ही सरकार है, बहुत से नेताओं से बातचीत होती है मेरी, सब बड़े मजे से चल रहा है वहां पर। इस तरह की बातें ये सौरभ भारद्वाज करते थे और आज ये अपनी ही पार्टी की राज्यसभा सांसद पर उंगली उठा रहे हैं। खैर आगे देखिए, एक और जनाब है, वो क्या कहते हैं, ये आम आदमी पार्टी के नरेश बालियान हैं। ये लिखते हैं, भाषा देखिए इस औरत की, आप सोचिए किसकी बात कर रही है। सौरभ भारद्वाज महिला कहते हैं, ये जनाब औरत कह रहे हैं Swati Maliwal को। क्या Swati Maliwal का नाम भी इनकी जुबान पर नहीं आ रहा है अब? Swati Maliwal इतनी बुरी हो गई इनके लिए सिर्फ दो दिन में। आगे लिखते हैं, सीएम आवास सिक्योरिटी ऑफिसर को मां बहन की गालियां दे रही हैं। मैं तो पहले ही कह रहा था कि सच बाहर आ गया तो मुंह छिपाते फिरेंगी, हे राम। ये कह रहे हैं नरेश बालियान। किसके बारे में? Swati Maliwal, जो इनकी पार्टी की नेता है। सालों से एक साथ काम कर रहे हैं ये लोग, लेकिन Swati Maliwal ने अपने अधिकार के लिए लड़ाई लड़नी क्या शुरू की, इन सब लोगों ने मिलकर उनका कैरेक्टर असेसिनेट करना शुरू कर दिया। एक दिन में वो आम आदमी पार्टी के नेताओं को गद्दार लगने लगी। ये है आम आदमी पार्टी के नेताओं का चरित्र, ये है आम आदमी पार्टी के नेताओं की अपनी ही नेत्री के बारे में राय। और ये सब क्यों हो रहा है? ये सब इसलिए हो रहा है ताकि किसी ना किसी तरीके से Arvind Kejriwal को इस पूरे मामले से बचा लिया जाए और विभव कुमार, जो Arvind Kejriwal के सबसे बड़े राजदार हैं, उनको भी बचा लिया जाए, क्योंकि Swati Maliwal ने ये सारे खुलासे करके Arvind Kejriwal को बुरी तरह फंसा दिया है। एक तो पहले ही वो अंतरिम जमानत पर बाहर आए हैं और दूसरा अब Arvind Kejriwal अगर विभव के खिलाफ कोई कार्रवाई करते भी हैं तो फंस जाएंगे। आगे Swati Maliwal ने कहा, हर बार की तरह इस बार भी इस राजनीतिक हिटमैन ने खुद को बचाने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। किसके बारे में कह रही हैं वो? Arvind Kejriwal के बारे में। वो आगे लिखती हैं, अपने लोगों से ट्वीट्स करवा के आधी बिना संदर्भ की वीडियो चला के इसे लगता है कि ये इस अपराध को अंजाम देके खुद को बचा लेगा। कोई किसी को पीटते हुए वीडियो बनाता है भला? घर के अंदर की और कमरे की सीसीटीवी फुटेज की जांच होते ही सत्य सबके सामने होगा। जिस हद तक गिर सकता है गिर जा, भगवान सब देख रहा है, एक ना एक दिन सबकी सच्चाई दुनिया के सामने आएगी। ये Swati Maliwal ने ट्वीट किया है। अब सोचिए, Swati Maliwal को लग रहा होगा कि उनके साथ जो बदसलूकी हुई उसमें आम आदमी पार्टी के सभी लोग उनके साथ खड़े होंगे, क्योंकि sanjay singh ने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके यही भरोसा दिया था उन्हें। जब sanjay singh उनके घर पर गए थे तब भी यही भरोसा दिया गया होगा। लेकिन वो भरोसा देने के बाद भी खुद sanjay singh Arvind Kejriwal के साथ, bhagwant mann के साथ प्राइवेट जेट में सवार होकर जब लखनऊ जाते हैं तो साथ में विभव कुमार भी होता है। और जाहिर सी बात है, Swati Maliwal को सबसे ज्यादा धक्का यहीं पर लगा। यही ट्रिगर पॉइंट था जब उन्होंने गुरुवार को दिल्ली पुलिस के आला अधिकारियों के सामने अपनी बातें रखी। वहीं से उन्होंने सोच लिया था कि अब उनको अपनी लड़ाई आम आदमी पार्टी के खिलाफ अकेले ही लड़नी होगी। आगे Swati Maliwal क्या लिखती हैं वो भी आपको बताती हूं। उन्होंने एक और ट्वीट किया, उन्होंने लिखा, पार्टी में कल के आए नेताओं से 20 साल पुरानी कार्यकर्ता को bjp का एजेंट बता दिया। दो दिन पहले पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सब सच कबूल लिया था और आज यू टर्न ले लिया। वो बात कर रही हैं sanjay singh की और आतिशी सिंह की। में वो आगे लिखती हैं, ये गुंडा पार्टी को धमका रहा है, मैं अरेस्ट हुआ तो सारे राज खोलूँगा, इसीलिए लखनऊ से लेकर हर जगह शरण में घूम रहा है। वो विभव कुमार की बात कर रही हैं क्योंकि विभव कुमार arvind kejriwal का सबसे बड़ा राजदार है और वो arvind kejriwal के राज खोल सकता है। तो Swati Maliwal का कहना है कि वो arvind kejriwal पर दबाव बना रहा है कि अगर मैं अरेस्ट हो गया तो तुम्हें नहीं छोड़ूँगा, तुम्हारे सारे राज खोल दूँगा। आगे वो लिखती हैं, आज उसके दबाव में पार्टी ने हार मान ली और एक गुंडे को बचाने के लिए पूरी पार्टी से मेरे चरित्र पर सवाल उठाए गए। कोई बात नहीं, पूरे देश की महिलाओं के लिए अकेले ही लड़ते आई हूं, अपने लिए भी लड़ूँगी, जमकर कैरेक्टर असैसिनेशन करो, वक्त आने पर सब सच सामने आएगा। ये बातें Swati Maliwal ने ट्वीट में लिखी हैं। आप सोचिए, ताजुब इस बात का होता है कि आम आदमी पार्टी के अंदर क्या एक दूसरे को लेकर इतना बैर है। आतिशी सिंह Swati Maliwal को bjp का एजेंट बता रही हैं। आतिशी सिंह ने जब ये कहा कि सारा षड्यंत्र bjp का है तो उनको सबूत भी सामने रख देने चाहिए थे। वैसे भी आतिशी सिंह की आदत है बिना सबूतों के झूठ बोलने की। ये वही है जिन्होंने ये कहा था कि bjp ने आम आदमी पार्टी के सात विधायकों को 25-25 करोड़ रुपए ऑफर किए थे और जब दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने उनसे सबूत मांगे थे तो 9 2 11 हो गई थी, वो नोटिस ही नहीं ले रही थी। दो ढाई महीने गुजर चुके इस बात को। दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने उनसे 3 दिन के अंदर सारे सबूत देने को कहा था, लेकिन आज तक एक भी सबूत नहीं दे पाई आतिशी सिंह। यही नहीं, उन्होंने ये आरोप भी लगाया था कि bjp के एक नेता ने उनसे ये कहा कि अगर वो अपना राजनीतिक करियर बचाना चाहती हैं तो उन्हें bjp में आ जाना चाहिए। ये बात तब की है जब ईडी ने राउज एवेन्यू कोर्ट में इस बात का खुलासा किया था कि arvind kejriwal का कहना है कि विजय नायर उनको नहीं बल्कि Swati Maliwal और सौरभ भारद्वाज को रिपोर्ट करता था। तब अदालत में मौजूद दोनों के चेहरों पर हवाइयां उड़ने लगी थी। तब आतिशी सिंह ने ये कहा था कि अगले दिन वो बड़ा खुलासा करेंगी और तब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कहा था कि bjp उन्हें अपने साथ मिलाने की कोशिश कर रही है, लेकिन इसके भी उनसे सबूत मांगे गए। चुनाव आयोग ने उनसे सबूत मांगा था कि वो बताएँ कि bjp के किस नेता ने उनसे कहा कि वो bjp में शामिल हो जाएँ। आतिशी सिंह ने ईडी पर भी आरोप लगाए थे। ये कहा था कि ईडी ने बहुत सारे गवाहों की जो रिकॉर्डिंग्स है उन्हें डिलीट कर दिया है और बहुत सारे गवाहों के साथ मारपिटाई की है, एक के कान का पर्दा तक फाड़ दिया है। ये सारे आरोप भी आतिशी सिंह ने ईडी पर लगाए थे, लेकिन एक भी सबूत वो सामने नहीं रख पाई।
तो सवाल ये उठता है कि एक बार फिर झूठ परोसने के लिए आतिशी सिंह सामने आई। अगर bjp की साजिश है तो उनको सबूत सामने रखना चाहिए था कि कैसे ये साजिश रची गई। अगर वो कह रही हैं कि Swati Maliwal bjp का चेहरा है तो बताएं ना कि वो चेहरा कैसे है। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि ये जो आम आदमी पार्टी है इसके अंदर घमासान मचा हुआ है। इस वक्त सबके सामने सिर्फ एक ही मकसद है, एक ही चुनौती है कि ये इनके इन प्रकारेण arvind kejriwal को Swati Maliwal वाले मामले में बचाया जाए। हालांकि Swati Maliwal ने एफआईआर में केजरीवाल का नाम नहीं लिया है, लेकिन उन्होंने 112 नंबर पर जो कॉल किया था उसमें कहा था कि arvind kejriwal के कहने पर विभव कुमार ने उनके साथ मारपिटाई की, इसलिए arvind kejriwal इस मामले में बच नहीं पाएंगे। फिलहाल दिल्ली पुलिस दबिश दे रही है जगह-जगह विभव कुमार को लेकर, हो सकता है आज उसकी गिरफ्तारी हो जाए, लेकिन arvind kejriwal इस मामले से बच नहीं पाएंगे। वो Swati Maliwal पर अपने चमचों के जरिए जितना कीचड़ उछालेंगे उतना इस मामले में और एक्सपोज होते जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे चैनल को अपना पूरा सहयोग दें। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। भारत माता की जय हो। वंदे मातरम और जय श्री राम।